कल दिनांक 20 नवंबर 2022 को Pune बेंगलुरु Highway पर नवलेपुर पर रात करीब साढ़े आठ बजे car, auto rickshaw, truck, cab आदि के बीच भारी टक्कर हुई। एक truck एक वाहन से टकरा गया और फिर 48 वाहनों का खतरनाक ढेर लग गया। हे भगवान, आपको बताता हूँ क्या हुआ। बचाव में मदद के लिए Pune Metropolitan Region Development Authority और Pune Fire Brigade तुरंत मौके पर पहुँच गए। कुछ कारें एक दूसरे में फंस गई थी और उन्हें निकालना पड़ा। Fire Brigade के Fire Officer Sujit Patil ने कहा, प्राथमिकी जानकारी से पता चलता है कि एक तेल का tanker का brake fail हो गया था। Tanker तेज रफ्तार से जा रहा था और सामने एक कार से जा टकराया। हादसे के दौरान सड़क पर तेल फैल गया। तेल रिसाव के कारण सड़क पर फिसलन होने के कारण अन्य वाहन आपस में टकरा गए। यही हुआ था। घटना के कुछ देर बाद ही truck चालक मौके से फरार हो गया। पुलिस उसकी तलाश कर रही है। आश्चर्यजनक। सौभाग्य से किसी के हताहत होने की सूचना नहीं मिली। हालाँकि करीब 40 लोग घायल हो गए और उन्हें नज़दीकी अस्पताल में भर्ती कराया गया। 20 नवंबर 2022 के हादसे के बाद Highway पर कुछ किलोमीटर लंबा ट्रैफिक जाम लग गया। Navale bridge पिछले कुछ दिनों से हादसे का अड्डा बनता जा रहा है। पुल के पास तेज रफ्तार कार की चपेट में आने से एक महिला की मौत हो गई।